देखिए इस क्वेश्चन में ये सीक्वेंस ऑफ नंबर्स दे रखे हैं, हमें बताना कि इस सीक्वेंस ऑफ नंबर्स में nth term क्या होगी। What will be the nth term of the AP. यहाँ पर देखिए एक एपी दे रखी है, हमें इस एपी में nth term पता करना है कि क्या आएगा। ऑप्शन हमारे पास ये गिवन है। तो सबसे पहले तो आपको समझना चाहिए कि एपी क्या होती है। कोई भी सीक्वेंस ऑफ नंबर्स जिसमें कॉमन डिफरेंस सेम हो, यानी देखो फाइव माइनस वन क्या आएगा फोर, नाइन माइनस फाइव क्या आएगा फोर, यानी कि यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है अगली वाली टर्म से पिछली वाली को घटा के वो आ रहा है फोर, यानी कि हम इस सीक्वेंस ऑफ नंबर्स को क्या बोलेंगे एपी, यानी कि Arithmetic Progression. और Arithmetic Progression या एपी में कभी भी हम nth term पता करना हो, यानी कि देखो यहाँ पर जैसे तीन चार पाँच, ये पांच टर्म है, हो सकता है आपसे दसवां टर्म पूछा जाए, ट्वेंटियथ टर्म पूछा जाए, हंड्रेड टर्म पूछा जाए, तो उसके लिए हमारे पास एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। और फॉर्मूला क्या होता है, A N equal to A plus N minus one into D. अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ए क्या है, एन क्या है, डी क्या है। तो देखिए जो हमारा एपी दे रखी होती है उसमें फर्स्ट जो टर्म होता है, फर्स्ट जो टर्म होता है उसको बोलते हैं हम ए। तो यहाँ दे रखा है फर्स्ट टर्म वन और डी, डी क्या होता है देखिए कॉमन डिफरेंस, अगले वाले से पिछले वाले टर्म को घटा देते हैं, या इसमें से कोई भी दो लगातार टर्म ले लो, अगले में से पिछले को घटा दो। जैसे यहाँ सेवनटीन माइनस थर्टीन करेंगे तब फोर आएगा, ऐसे सब में फोर ही आएगा डिफरेंस। तो मैं यहाँ डी लिख देता हूँ कितना फोर, ए पता पड़ गया, डी पता पड़ गया, डायरेक्ट हमें इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। ए एन यानी nth term के लिए हम लिख देंगे ए एन, तो A N equal to A यानी फर्स्ट टर्म वन है plus N minus one, N हमें पता नहीं है, एन को ऐसे रहने देते हैं, N minus one into D, D कितना दे रखा है यानी हमने निकाला फोर, तो कितना आ जाएगा वन प्लस फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आएगा फोर एन माइनस फोर, कितना आ जाएगा वन माइनस फोर। देखिए फोर एन को हम पहले लिख देते हैं फोर एन, अब वन माइनस फोर ये आ जाएगा माइनस का थ्री, एक माइनस का एक प्लस का तो घटा देंगे, साइन हमेशा बड़े का रहेगा, तो बड़ा क्या हम यहाँ पर फोर है तो फोर से पहले माइनस का है तो ये आ गया। तो आंसर हमारा क्या आ गया, nth term will be four N minus three, तो फोर एन माइनस थ्री यानी कि option A will be the correct answer. Clear, question हमारा कंप्लीट हुआ। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.